हेलो my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। देखिए, कल के वीडियो में मैंने आपको प्रेडिक्शन वीडियो में ये बताया था कि मार्केट यहाँ पे सेलर बिठा रहा है, तो ये जो सेलर है मार्केट अगर इसे लेने के लिए गया तो मार्केट इस लेवल के एसएल लेने के लिए जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी मार्केट सेलर बिठा रहा है। चूँकि यहाँ पे डायरेक्ट मूव है, इस वजह से मार्केट ये जो कैंडल है इसका हाई टेस्ट नहीं करेगा। तो वही हुआ है, मार्केट ऊपर तो आया है मगर यहाँ तक टेस्ट नहीं किया है। आप इस बात को समझ रहे होंगे। मैंने आपको बैक डेट में 24 तारीख का चार्ट भी दिखाया था कि मार्केट क्या कर सकता है, क्या संभावना है। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया कॉल की मूव गई है और कितनी बढ़िया पुट की मूव गई है। आप हमारे टेलीग्राम को चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ट्रेड्स वगैरह दिख जाएंगी। आप हमारे टेलीग्राम को चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ट्रेड्स वगैरह दिखेंगी। आज हमने बहुत अच्छी अच्छी ट्रेड्स पकड़ी हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ एक बार। ये देखिए आपके सामने है 124 पॉइंट, ये देखिए 311 पॉइंट। यहाँ पे सिर्फ इस ग्रीन कैंडल के ऊपर बहुत ही छोटा एसएल था और कितना ज़्यादा रिवॉर्ड मिला इसका। ये देखिए 118 पॉइंट, 21 पॉइंट, 116 पॉइंट, 246 पॉइंट्स, 13 पॉइंट, 78 पॉइंट्स। तो आप हमारे टेलीग्राम को चेकआउट कर सकते हैं। ये देखिए मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसमें 5940 के करीब मेंबर्स हैं। आपको काउंट बता रही हूँ जिससे कि आप किसी गलत चैनल के चक्कर में ना पड़ें, इस वजह से। ओके, आपको ये भी दिखाई देगा, ये मेरा कोर्स का परफॉर्मा है, इस वजह से ये भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो आइए मार्केट कर क्या सकता है ये देखने की कोशिश करते हैं, अगले दिन कल के लिए देखने की कोशिश करते हैं। देखिए मार्केट में क्या है, मैं आपको 30 मिनट पे दिखाने की पहले कोशिश करती हूँ। देखिए दोनों ही चार्ट्स में बिल्कुल एक ही जैसी बात हो रही है। देखिए दोनों ही चार्ट्स में एक जैसी बात हो रही है। जहाँ से मार्केट उठा बिल्कुल उसका सपोर्ट तक मार्केट ने टेस्ट कर लिया है। ये मार्केट ने क्या लिया है, ये मार्केट ने एक सपोर्ट लिया है। ओके, ये चीज़ आपको यहाँ पे बहुत ही क्लियर दिखाई दे रही है। तो मेरा इसमें कल के लिए प्रोडिक्शन ये है कि मेरे ख्याल से मार्केट को कल कॉल में जाना चाहिए। उसकी पुष्टि आप कैसे कर सकते हैं, देखिए अगर आपको ये जो स्विंग आपको दिखाई दे रही है, ये एक स्विंग ही तो है। अगर इस स्विंग का आपको हाई मार्केट में कटता हुआ दिखाई दे, हाई मार्केट में इस स्विंग का कटता हुआ दिखाई दे, यानी कि आपको ये दिखाई दे कि मार्केट ने ऊंची स्विंग उठाई है, तो आप ये देखेंगे कि थोड़ा सा इसका ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट थोड़ा बहुत करेक्शन लेके फिर आपको कॉल में जाता हुआ दिखाई देगा। ओके, इसकी एक और पहचान मैं आपको ये बता सकती हूँ कि देखिए मार्केट में इस लेवल से बायर उठ रहा है, तो जो करेक्शन मार्केट टेस्ट कर सकता है वो मैक्सिमम लेवल ये करेक्शन के लिए टेस्ट कर सकता है, यानी कि ब्रेकआउट देने के बाद जो करेक्शन ऐसे टेस्ट कर सकता है वो इस लेवल तक टेस्ट कर सकता है। अगर इसे कॉल में जाना है तो मार्केट को इस कैंडल को टेस्ट नहीं करना चाहिए।
और ये जो कैंडल है ये है आज 12 बजे की कैंडल, ठीक है, 29 जुलाई की आज 12 बजे की कैंडल है ये। तो इस कैंडल का लो मार्केट को टेस्ट नहीं करना चाहिए अगर इसे कॉल में जाना है तो। मेरे ख्याल से आप बात समझ गए होंगे। मार्केट इस समय इस लेवल पे भी सेलर बिठा रहा है, इस लेवल पे भी सेलर बिठा रहा है। ये 30 मिनट का टाइम फ्रेम है, आपको इसलिए इतना छोटा छोटा चार्ट दिखाई दे रहा है। अगर मैं आपको देखिए निफ्टी की बात बताऊं, बिल्कुल ऑल टाइम हाई है, मगर प्राइस एक्शन इसमें भी वैसा ही है। देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ कोई एसएल नहीं है, यहाँ पे सेलर था, जैसे कि मैंने आपको बताया, इसने थोड़ा बहुत कंसोलिडेट किया, यानी और इसने पुट वालों को बिठाया और फिर इसने इस लेवल का, ये जो लेवल अभी मैंने खींचा था, इस लेवल का इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, यानी जितना भी यहाँ पे सेलर इकट्ठा हो रहा था सबका ब्रेकआउट दिया। और जब ऊपर एसएल है ही नहीं तो क्या करेगा, गिरेगा, तो वही हुआ है। मगर आप इस बात को देखें कि इसने भी यहाँ से सपोर्ट लिया है, तो आप इसे banknifty की मदद से कल को प्राइस एक्शन को थोड़ा सा जज करने की कोशिश करें। जैसा कि मैंने आपको बताया कि स्विंग हाई होती है या नहीं होती है, ये देखने की कोशिश करें। और स्विंग डाउन का भी आप देख लें कि मैंने जो बताया है, अगर वो स्विंग टेस्ट हो गई, जैसे ये वाली स्विंग अगर टेस्ट हो गई तो आप समझ जाएं मार्केट में क्या होना चाहिए। और अगर मार्केट नीचे गिरता है, स्विंग टेस्ट होती है, तो आप समझ जाएं, देखिए ये क्या है, मार्केट में एक सपोर्ट लेवल है, तो इस सपोर्ट पे मार्केट ज़रूर कुछ ना कुछ करेक्शन लेगा। 50991 ये इसका सपोर्ट लेवल है। तो आई थिंक बहुत ही शॉर्ट और प्रिसाइज वीडियो मैंने आपको बताया है। इसी तरह से आप देखने की कोशिश कीजिएगा कल चलते हैं मार्केट में। टेलीग्राम को आप चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जो लिंक डिस्क्रिप्शन में है कृपया उसी को क्लिक करके आइएगा। और हमारे ट्रेड्स वगैरह देख सकते हैं, एक्टिविटीज़ देख सकते हैं टेलीग्राम पे। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.